बहुत काम आएंगे ये 15 Cooking Tips. सबसे पहले है मेथी की कड़वाहट हटाने के लिए थोड़ा सा नमक डालकर उसे थोड़ी देर के लिए अलग रख दें। नेक्स्ट है 1 टीस्पून शक्कर को भूरा होने तक गर्म करें। केक के मिश्रण में इस शक्कर को मिला दें। ऐसा करने पर केक का रंग अच्छा आएगा। नेक्स्ट है सॉफ्ट इडली बनाने के लिए उड़द दाल चावल भिगोते समय उसमें आधा कप साबूदाना मिलाएं। जब दाल चावल भीग जाए तो उसे पीस लें। नेक्स्ट है लाल मिर्च पाउडर को अधिक समय तक सुरक्षित रखने के लिए उसमें हींग का एक टुकड़ा डाल दे, लाल मिर्च खराब नहीं होगी। नेक्स्ट है रायते को टेस्टी बनाने के लिए उसमें कस्तूरी मेथी को क्रश करके डाल दे, उसका स्वाद डबल हो जाएगा। नेक्स्ट है कपड़े में से चाय के दाग हटाने के लिए उसमें बेकिंग सोडा और पानी का पेस्ट बनाकर लगाएं। कुछ समय बाद इसे स्क्रब करें और धो लें। नेक्स्ट है सब्जी के लिए ग्रेवी बनाने के लिए अगर टमाटर ना हो तो आप टोमेटो केचप का उपयोग करके भी ग्रेवी बना सकते हैं। नेक्स्ट है मुंह से प्याज और लहसुन की बदबू दूर करने के लिए ग्रीन टी पीना सबसे अच्छा उपाय होता है। नेक्स्ट है खाना बनाते समय यदि बर्तन जल गया हो तो उसे साफ करने के लिए उसमें चाय पत्ती और आधा कप पानी डालकर छोड़ दे। एक घंटे बाद लिक्विड सा-, लिक्विड से साफ करें, बर्तन चमक उठेगा। नेक्स्ट है मीठे भजिए बनाते समय यदि आप आटे में पानी के जगह दूध का उपयोग करेंगे तो यह और भी स्वादिष्ट बनेंगे। नेक्स्ट है अगर घर में रखी कैंची ठीक तरह से काम नहीं कर रही है तो उसका धार बढ़ाने के लिए कैंची को नमक के डिब्बे में 2 से 3 मिनट चलाएं। ऐसा करने से कैंची में धार बढ़ जाएगा। नेक्स्ट है रोटी बनाते समय पहली रोटी को हमेशा मोड़ कर रखें, बहुत ही सूप होता है। नेक्स्ट है दाल में छौंक लगाते समय तेल में जरा सी हल्दी मिला दे, तेल के छींटे बाहर नहीं आएंगे। नेक्स्ट है कचौड़ियाँ सॉफ्ट और टेस्टी बनाना चाहते हैं तो मैदे में थोड़ा सा दही डालकर गूंथें। नेक्स्ट है पानी में नमक मिलाकर किचन स्लैब साफ करें या पोछा लगाएं, इससे घर में पॉजिटिव एनर्जी आती है और कीड़े मकोड़े दूर रहते हैं। इस तरह से कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स हैं। और मेरे वीडियो को आप कौन से शहर से कौन से गांव से देख रहे हैं तो प्लीज़ मुझे गांव या शहर का नाम जो है वो कमेंट करें तो मुझे भी पता चलेगा मेरी वीडियो जो है कहाँ तक पहुँच रही है। धन्यवाद।